फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि काफ़ी राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं वो बदल गए हैं 2024 में। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि जो बिहार के नौवीं बार मुख्यमंत्री फिर से बन गए हैं नीतीश कुमार, झारखंड के मुख्यमंत्री भी नए बन गए हैं। इसी के साथ राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मिजोरम, तेलंगाना के भी नए मुख्यमंत्री बने हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी के लिए मैं मुख्यमंत्री और राज्यपाल 2024 यानी कि फरवरी 2024 तक अपडेटेड इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, मैं आपको बिल्कुल डिटेल में पढ़ाऊंगा। कोई भी जो राज्य आएगा उस राज्य के मुख्यमंत्री कौन है, मुख्यमंत्री किस पार्टी से हैं और वो जो राज्य है उस राज्य का गठन कब हुआ था, राजधानी क्या है, लोकसभा सीट, राज्यसभा सीट और Governor कौन है। कंप्लीट वीडियो डिटेल में रहने वाली और इस एग्जाम से आप मानिए एक या दो क्वेश्चन exam में डन है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2024 में बिहार के नौवीं बार मुख्यमंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, नीतीश कुमार। नीतीश कुमार 2024 में बिहार के नौवीं बार मुख्यमंत्री बन गए हैं, ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में अगर हम समझें, नीतीश कुमार जनता दल पार्टी से हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करें बिहार की, सबसे पहले आपको लोकेशन बताता हूँ, ये है हमारा प्यारा भारत। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लोकेशन है बिहार की। बिहार की स्थापना हुई थी 22 मार्च 1912 को। बिहार की राजधानी है पटना। लोकसभा सीट है 40, राज्यसभा सीट 16 है, विधानसभा सीट 243 है और राज्यपाल कौन है? राजेंद्र आर्लेकर बिहार के। यह है इनकी फ़ोटो। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, झारखंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, चंपाई सोरेन। चंपाई सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री का नाम है। फ्रेंड्स ये है फोटो चंपाई सोरेन जी की, ये आप देख सकते हो। अगर हम बात करें चंपाई सोरेन की, झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से हैं यानी कि जेएमएम पार्टी से हैं। बात हुई यहाँ पे झारखंड की, तो फ्रेंड्स ये है झारखंड मैप में और झारखंड का गठन हुआ था 15 नवंबर 2000 को। राजधानी है रांची, लोकसभा सीट है 14, राज्यसभा सीट है 6 और विधानसभा सीट है 81। राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, भजन लाल शर्मा। भजन लाल शर्मा राजस्थान के नए मुख्यमंत्री हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करें भजन लाल शर्मा जी की, भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी से है। अगर हम बात करें राजस्थान की, तो फ्रेंड्स ये आपके सामने जो लोकेशन दिख रहा है मैप के ऊपर, बड़ा सा क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे बड़ा राज्य यही है राजस्थान। गठन हुआ था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। राजधानी है जयपुर। लोकसभा सीट है 25, राज्यसभा सीट है 10, विधानसभा सीट है 200 और राज्यपाल कौन है? करला कलराज मिश्रा।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी मोहन यादव। याद रखना है, मोहन यादव मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री हैं। अगर हम बात करें मोहन यादव जी की, भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी से हैं। मध्य प्रदेश का गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। राजधानी है भोपाल। लोकसभा सीट है 29, राज्यसभा सीट है 11, विधानसभा सीट है 230। वहीं अगर हम बात करें मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? मंगूभाई छगन भाई पटेल। ये है इनकी फ़ोटो। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की लोकेशन की तो ये है मध्य प्रदेश मैप में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी विष्णुदेव साय। विष्णुदेव साय जो हैं ये छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बने हैं। अगर हम बात करें विष्णुदेव साय की, भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी से हैं। बात करें अगर हम छत्तीसगढ़ के बारे में, छत्तीसगढ़ की फ्रेंड्स ये लोकेशन आप ये देख सकते हो मैप में। छत्तीसगढ़ का गठन हुआ था 1 नवंबर 2000 को। राजधानी नया रायपुर है। लोकसभा सीट 11 है, राज्यसभा सीट 5 है और विधानसभा सीट 90 है। और वहीं अगर हम बात करें राज्यपाल कौन है छत्तीसगढ़ के, विश्वभूषण हरिचंदन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए रेवंत रेड्डी। रेवंत रेड्डी तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री हैं। अगर हम बात करें रेवंत रेड्डी की, कांग्रेस पार्टी से हैं। बात हुई है यहाँ पे तेलंगाना की। लोकेशन हम देख लेते हैं तेलंगाना की मैप में फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है, यहाँ पे है लोकेशन, ठीक है। ये वाला एरिया जो है ये है तेलंगाना। गठन हुआ था 2 जून 2014 को। राजधानी है हैदराबाद। लोकसभा सीट 17 है, राज्यसभा सीट 7 है, विधानसभा सीट 119 है और राज्यपाल तमिलिसाई सुंदरराजन है तेलंगाना की। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी सिद्धारमैया। सिद्धारमैया कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री बने हैं। अगर हम बात करें सिद्धारमैया की, कांग्रेस पार्टी से हैं। कर्नाटक की बात कर लेते हैं, गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। राजधानी है बेंगलुरु। लोकसभा सीट 28 है, राज्यसभा सीट 12 है, विधानसभा सीट 224 है और राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत कर्नाटक के। लोकेशन देख लेते हैं फ्रेंड्स, ये आपके सामने जो मैप में दिख रहा है यही है कर्नाटक राज्य। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी सुखविंदर सिंह सुक्खू। सुखविंदर सिंह सुक्खू हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बने हैं। यह है इनकी फ़ोटो। कांग्रेस पार्टी से हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश की, गठन हुआ था 25 जनवरी 1971 को। राजधानी शिमला और धर्मशाला है। लोकसभा सीट 4 है, विधान राज्यसभा सीट 3 है, विधानसभा सीट 68 है और राज्यपाल हैं शिव प्रताप शुक्ला। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी पेमा खांडू।
पेमा खांडू भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी से हैं। अगर हम बात करें अरुणाचल प्रदेश की, राज्य का दर्जा मिला 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को। राजधानी है ईटानगर। लोकसभा सीट दो है, राज्यसभा सीट एक है, विधानसभा सीट साठ है। राज्यपाल हैं केवल्य त्रिविक्रम परनायक। अगर फ्रेंड्स हम बात करें अरुणाचल प्रदेश की लोकेशन की, तो फ्रेंड्स ये आपके सामने जो मैप में दिख रहा है यही है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट है, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी मानिक साहा। मानिक साहा जो हैं ये त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का नाम है। ये फ्रेंड्स मानिक साहा जी की फ़ोटो है और ये भारतीय जनता पार्टी से हैं। बात हुई यहाँ पे त्रिपुरा की। सबसे पहले हम लोकेशन देख लेते हैं त्रिपुरा की। फ्रेंड्स यहाँ पे है त्रिपुरा, और त्रिपुरा राज्य का रूप में गठन कब हुआ था? 21 जनवरी 1972 को। राजधानी अगरतला है। लोकसभा सीट दो है, राज्यसभा सीट एक है, विधानसभा सीट साठ है। और राज्यपाल कौन है? इंद्रसेना रेड्डी न, रेड्डी नल्लू। गोवा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री हैं। प्रमोद सावंत बीजेपी से हैं। गोवा की बात कर लेते हैं, 30 मई उन्नीस सौ सतासी को इसकी स्थापना हुई थी। राजधानी पणजी है। लोकसभा सीट दो है, राज्यसभा सीट एक है, विधानसभा सीट चालीस है। अगर हम बात करें राज्यपाल की, पी एस श्रीधरन पिल्लई जो हैं ये गोवा के राज्यपाल हैं। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें गोवा की लोकेशन की, ये छोटा सा राज्य आपको दिख रहा है, यही है गोवा राज्य। अगला क्वेश्चन, मणिपुर के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A N Biren Singh Manipur के मुख्यमंत्री हैं। अगर हम बात करें मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह की, ये भारतीय जनता पार्टी से हैं। बात हुई यहाँ पे मणिपुर की। सबसे पहले हम लोकेशन देख लेते हैं मणिपुर की लोकेशन कहाँ पे है। तो फ्रेंड्स ये है पीले रंग का जो आपको दिख रहा है ना राज्य, यही है मणिपुर। स्थापना हुई थी 21 जनवरी 1972 को। राजधानी है इम्फाल। लोकसभा सीट दो है, राज्यसभा सीट एक है, विधानसभा सीट है साठ। राज्यपाल अनुसुईया उइके हैं मणिपुर की। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं। ममता बनर्जी तृणमूल कांग्रेस पार्टी से हैं। पश्चिम बंगाल की बात कर लेते हैं, लोकेशन देख लीजिए सबसे पहले आप, ये जो आपको दिख रहा है ना रेड पिंक कलर का, यही है पश्चिम बंगाल। स्थापना हुई थी एक नवंबर 1956 को। राजधानी है कोलकाता। लोकसभा सीट बयालीस है, राज्यसभा सीट सोलह है, विधानसभा सीट दो सौ चौरानवे है। राज्यपाल हैं doctor C V Anand Bose. Tamil Nadu के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A Muthuvel Karunanidhi Stalin Tamil Nadu के मुख्यमंत्री हैं, ये आपको ध्यान रखना है। मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम पार्टी से हैं। तमिलनाडु का गठन हुआ था एक नवंबर 1956 को। राजधानी है चेन्नई। लोकसभा सीट उनतालीस, राज्यसभा सीट अठारह, विधानसभा सीट दो सौ चौंतीस। और राज्यपाल कौन है? R N Ravi. Friends ये है इनकी फ़ोटो। तमिलनाडु की लोकेशन भी देख लीजिए। फ्रेंड्स ये जो आपको दिख रहा है पीले रंग का राज्य, यही है तमिलनाडु।
नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले फ्रेंड्स आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपके Ravi Sir की जो eBook की वेबसाइट है वो आ चुकी है, ठीक है। वेबसाइट का नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. Google पे जाके फ्रेंड्स आपको इस वेबसाइट को सर्च करना है। यहाँ पे आपको ऑल सब्जेक्ट जो eBooks हैं Ravi Sir की वो मिल जाती है, जैसे कि Current Affairs की जो वार्षिकी है वो भी आ चुकी है, Polity की, Geography की, कंप्यूटर की, जनरल साइंस की, हर सब्जेक्ट की eBOOK अवेलेबल है। मतलब कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो। Ravi Sir ने बेस्ट क्वेश्चंस रखे हैं अपनी eBooks में और Ravi Sir के खुद के नोट्स हैं। मतलब फ्रेंड्स अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो ना, 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली आपको हूबहू देखने को मिलने वाले हैं हमारी eBOOK से, ठीक है फ्रेंड्स। बेस्ट कंटेंट रखा गया है आप सभी के लिए। वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पर आपको मिल जाता है, ठीक है। ये आपके सामने स्क्रीन के ऊपर है वेबसाइट। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, केरल के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी पिनराई विजयन केरल के मुख्यमंत्री हैं। यह है इनकी फ़ोटो। अगर हम बात करें पिनराई विजयन की, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से हैं। केरल का गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। राजधानी है तिरुवनंतपुरम। लोकसभा सीट है 20, राज्यसभा सीट 9, विधानसभा सीट 140 है। और राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान केरल के। ये है केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान। और अगर हम बात करें केरल की लोकेशन की तो फ्रेंड्स ये है केरल आपके सामने मैप पर। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। ये है फोटो इनकी और ये भारतीय जनता पार्टी से हैं। बात हुई यहाँ पे उत्तर प्रदेश की, लोकेशन दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। ये जो आपको मैप पे दिख रहा है पीले रंग का राज्य, यही है उत्तर प्रदेश। राज्य का दर्जा कब मिला? 24 जनवरी 1950 को। राजधानी है लखनऊ। लोकसभा सीट 80, राज्यसभा सीट 31, विधानसभा सीट 403। राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल जी, उत्तर प्रदेश की। अगला क्वेश्चन है हमारा, महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बने हैं। एकनाथ शिंदे शिवसेना पार्टी से हैं। महाराष्ट्र की बात हुई है, लोकेशन देख लीजिए सबसे पहले फ्रेंड्स। ये जो आपको दिख रहा है ना पीले रंग का, ठीक है, यही है, ठीक है, या आप बोलो ऑरेंज कलर का जो लोकेशन दिख रहा है राज्य का इंडिया के मैप पे, यही है महाराष्ट्र। गठन हुआ था 1 मई 1960 को। राजधानी मुंबई है। लोकसभा सीट 48 है, राज्यसभा सीट 19 है, विधानसभा सीट 288 है। राज्यपाल रमेश बैंस हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A Y S Jagan Mohan Reddy. Friends ये है इनकी फ़ोटो। और फ्रेंड्स ये ना युवजना श्रमिक रायथू कांग्रेस पार्टी से हैं। आंध्र प्रदेश की बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको लोकेशन दिख दिखा देता हूँ। देखो फ्रेंड्स इसके ऊपर तो तेलंगाना हो गया और ये जो लोकेशन आपको दिख रहा है ना बाकी, ये है आंध्र प्रदेश। 1 नवंबर 1956 को स्थापना हुई थी। राजधानी विशाखापट्टनम है, ठीक है, नई राजधानी हो गई है ये। लोकसभा सीट 25, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट 175 और राज्यपाल कौन है? एस अब्दुल नज़ीर।
हरियाणा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर जो हैं ये हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं, ये आपको ध्यान रखना है। मनोहर लाल खट्टर भारतीय जनता पार्टी से हैं। हरियाणा की बात हुई है, राज्य का दर्जा मिला 1 नवंबर 1966 को। राजधानी है चंडीगढ़। लोकसभा सीट 10 है, राज्यसभा सीट 5 है, विधानसभा सीट 90 है। और राज्यपाल कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। यह है इनकी फ़ोटो। हरियाणा की लोकेशन देख लीजिए फ्रेंड्स, ये है लोकेशन हरियाणा की मैप पर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी भूपेंद्र पटेल जी गुजरात के प्रेजेंट में मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, ये इनकी फ़ोटो है और भारतीय जनता पार्टी से इनका संबंध है। बात गुजरात की हुई है, लोकेशन देख लीजिए फ्रेंड्स, ये है गुजरात। गठन हुआ था 1 मई 1960 को। राजधानी गांधीनगर है। लोकसभा सीट 26, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट 182 और राज्यपाल कौन है? आचार्य देवव्रत। असम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी हेमंत बिस्वा शर्मा असम के मुख्यमंत्री हैं। यह है इनकी फ़ोटो। अगर हम बात करें इनकी पार्टी कौन सी है, भारतीय जनता पार्टी है, पार्टी से संबंध रखते हैं हेमंत बिस्वा शर्मा। असम की बात हुई है, लोकेशन देख लीजिए फ्रेंड्स, ये जो आपको दिख रहा है बैंगनी कलर का, पर्पल कलर का जो राज्य दिख रहा है भारत के मैप पर, यही है असम राज्य। राज्य का दर्जा मिला 26 जनवरी 1950 को। राजधानी है दिसपुर। लोकसभा सीट 14 है, राज्यसभा सीट 7 है, विधानसभा सीट 126 है। राज्यपाल हैं गुलाब चंद कटारिया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नई दिल्ली के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी अरविंद केजरीवाल नई दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी से हैं। नई दिल्ली की लोकसभा सीट 7 है। और वहीं अगर हम बात करें उपराज्यपाल कौन है? विनय कुमार सक्सेना। नेक्स्ट है, पंजाब के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए भगवंत मान, आम आदमी पार्टी से हैं ये। गठन हुआ था 1 नवंबर 1966 को। राजधानी चंडीगढ़ है। लोकसभा सीट 13 है, राज्यसभा सीट 7 है, विधानसभा सीट 117 है। और देखो फ्रेंड्स, राज्यपाल थे बनवारी लाल पुरोहित, लेकिन इन्होंने रिज़ाइन दे दिया है। जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ आपके सामने तो अभी तक कोई भी राज्यपाल नहीं बने हैं। नेक्स्ट वीडियो जो आएगी ना अगले महीने मार्च में, उसमें मैं ये अपडेट कर दूंगा जब बन जाएंगे तो, ठीक। इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया, रिज़ाइन कर दिया इन्होंने। नेक्स्ट है, मेघालय के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी कॉनराड संगमा मेघालय के मुख्यमंत्री हैं। नेशनल पीपल्स पार्टी से हैं कॉनराड संगमा। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है मेघालय की, सबसे पहले लोकेशन बता देता हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे ये जो राज्य दिख रहा है आपको, यही है मेघालय राज्य। स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1970 को। राजधानी शिलोंग है। लोकसभा सीट 2 है, राज्यसभा सीट 1, विधानसभा सीट 60 है। राज्यपाल कौन है? फागू चौहान, ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option D N Rangasamy Puducherry के मुख्यमंत्री हैं प्रेजेंट में। अगर हम बात करें एन रंगासामी की, all India NR Congress party से हैं। पुडुचेरी की स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ चौवन को हुई थी। राजधानी पुडुचेरी ही है। उपराज्यपाल तमिलिसाई सौंदरराजन है। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं। पुष्कर सिंह धामी भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी से हैं। उत्तराखंड का गठन हुआ था एक नवंबर 2000 को। राजधानी देहरादून और गैरसैंण है। लोकसभा सीट पाँच है, राज्यसभा सीट तीन है, विधानसभा सीट इकहत्तर है। राज्यपाल कौन है? गुरमीत सिंह। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सिक्किम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी प्रेम सिंह तमांग सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं। प्रेम सिंह तमांग सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा पार्टी से हैं। और सिक्किम की अगर हम लोकेशन की बात करते हैं फ्रेंड्स, ये है सिक्किम राज्य मैप पर। भारत में विलय हुआ 16 मई 1975 को। राजधानी गैंगटोक है। लोकसभा सीट एक, राज्यसभा सीट एक और विधानसभा सीट बत्तीस है। राज्यपाल हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, ये है इनकी फ़ोटो। नेक्स्ट है, नागालैंड के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option B Neiphiu Rio. Neiphiu Rio की फ्रेंड्स ये आप फोटो देख रहे हो लोकेशन मैप में, ठीक है। Neiphiu Rio National Democratic Progressive Party से हैं। नागालैंड की लोकेशन देख लेते हैं फ्रेंड्स सबसे पहले। देखो फ्रेंड्स ये नागालैंड है, ठीक है। और स्थापना हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को। राजधानी कोहिमा है। लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट एक है, विधानसभा सीट साठ है। राज्यपाल एल गणेशन हैं। अगला क्वेश्चन, ओडिशा के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी नवीन पटनायक जी ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं प्रेजेंट में। नवीन पटनायक बीजू जनता दल पार्टी से हैं। ओडिशा की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे लोकेशन की फ्रेंड्स। तो देखिए ये है ओडिशा राज्य आपके सामने, ठीक है, ये है ओडिशा राज्य। राज्य का दर्जा मिला एक अप्रैल 1936 को। भुवनेश्वर इसकी राजधानी है। लोकसभा सीट 21 है, राज्यसभा सीट 10 है, विधानसभा सीट एक है। राज्यपाल रघुवर दास हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मिजोरम के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए लाल दुहोमा मिजोरम के मुख्यमंत्री हैं। लाल दुहोमा जोरम पीपल्स मूवमेंट यानी कि ZPM party से हैं। बात करते हैं हम मिजोरम की। सबसे पहले लोकेशन आपको बता देता हूँ, ठीक है। लोकेशन बात कर लेते हैं मिजोरम की फ्रेंड्स। यहाँ पे है लोकेशन, ये देखिए ये मेघालय है, ठीक है, ये है मिजोरम यहाँ पे, ठीक है। और राज्य के रूप में स्थापना हुई थी 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को। राजधानी आइजोल है। लोकसभा सीट एक है, राज्यसभा सीट एक है, विधानसभा सीट 40 है। और राज्यपाल कौन है? डॉक्टर हरि बाबू कंभमपति।
अब देखिए फ्रेंड्स, सभी राज्यों की तो बात हो गई, अब हम केंद्र शासित प्रदेशों की भी बात कर लेते हैं। तो हमारा है अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट Governor का नाम क्या है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी देवेंद्र कुमार जोशी। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की बात कर लेते हैं, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को स्थापना हुई थी, राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। अगला क्वेश्चन, लद्दाख के उपराज्यपाल का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option C B D Mishra. Ladakh की स्थापना हुई थी इकतीस अक्टूबर 2019 को, राजधानी लेह और कारगिल है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश कब बना? इकतीस अक्टूबर 2019 को, राजधानी इसकी जम्मू और श्रीनगर है। लक्षद्वीप के प्रशासक का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए प्रफुल्ल खोदा पटेल। लक्षद्वीप की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुई थी, राजधानी क्या है? कवारती। अगला क्वेश्चन, दादर और नागर हवेली और दमन और दीव के प्रशासक का क्या नाम है? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी श्री प्रफुल्ल पटेल, राजधानी है दमन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, चंडीगढ़ के प्रशासक का क्या नाम है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए बनवारी लाल पुरोहित। तो फ्रेंड्स ये है इनकी फ़ोटो, लेकिन आपको बताना चाहता हूँ इन्होंने भी रिज़ाइन दे दिया है, ठीक है। तो अभी कोई चंडीगढ़ के नए प्रशासक बने नहीं है, तो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें आपको मैं अपडेट दे दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ना जिस दिन ये, उसी दिन इन्होंने रिज़ाइन करा है, इसलिए मैंने आपके सामने अपडेट डाल दिया है। चंडीगढ़ की बात कर लेते हैं, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसकी स्थापना हुई थी और चंडीगढ़ जो है पंजाब और हरियाणा की राजधानी है। फ्रेंड्स ये वीडियो हो गई है कंप्लीट। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया है, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? दूसरा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री का क्या नाम है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि वीडियो कैसी लगी है। इसी के साथ फ्रेंड्स आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपके Ravi Sir की जो eBOOK की वेबसाइट है वो आ चुकी है W W W dot Ravi books P D F dot com. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको Polity की eBOOK मिल जाती है, Current Affairs की eBOOK मिल जाती है, History, Geography, ऑल Subject की eBOOK यहाँ पे आपको मिल जाती है। Current Affairs की जो फ्रेंड्स वार्षिकी है 2023 वो भी आ चुकी है हमारी, ठीक है। और साथ में जनवरी 2024 की जो eBOOK है वो भी आ चुकी है। वेबसाइट पे आपको जाना है W W W dot Ravi books P D F dot com. आपके Ravi Sir ने खुद डिज़ाइन किया है eBOOK, सभी टॉपिक्स इंपॉर्टेंट डाल दिए हैं और exam के लिए बहुत ही यूज़फुल है हमारी eBOOK ये, ठीक है फ्रेंड्स। और Polity की eBOOK भी अवेलेबल है, तो वेबसाइट पर आप जाइए और इसे बाय करके अपने exam की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। Ravi Sir ने बेस्ट कॉन्टेंट रखा है और अगर आपको किसी भी टॉपिक का क्विज लगाना है या टेस्ट लगाना है तो प्ले स्टोर पर जाके हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए Ravi Study IQ GK के नाम से, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.